Welcome to NCERT way UPSC दोस्तों। NCERT वे UPSC में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ये जो वीडियो है इसमें हम देखेंगे class twelfth political science chapter number five, challenges to and the restoration of the Congress system. ये जो वीडियो है ये पार्ट सेकंड है, इसका पार्ट फर्स्ट ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर आपने नहीं देखा है तो वो पार्ट फर्स्ट जरूर देखिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख सकते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम करते हैं इन डेप्थ स्टडी हर एक टॉपिक की। तो लास्ट टाइम तक हमने कहाँ तक रीड किया था, एक बार उसको रिकैप करते हैं। लास्ट टाइम तक हम देख रहे थे कि किस तरीके से जो है आ, इलेक्शन जो होने वाला था आ, 1967 का, तो उसका क्या कॉन्टेक्स्ट था कि प्राइम मिनिस्टर जो थे उस देश में लाल बहादुर शास्त्री, सडन उनकी डेथ हो गई थी और उसके बाद में इंदिरा गांधी को बना तो दिया गया था। और पहली बार 1967 के इलेक्शन में विदाउट जवाहरलाल नेहरू, क्योंकि अब तक के जो इलेक्शन हुए थे लास्ट टाइम तक जवाहरलाल नेहरू लीड करते थे कांग्रेस को और कांग्रेस का ही एक एरा था जिसमें कांग्रेस पार्टी जीतती आ रही थी, लेकिन without Jawaharlal Nehru first time election होने वाले थे। तो किस तरीके से नॉन कांग्रेसिज्म ये भी बहुत पॉपुलर हुआ, कैसे जो कांग्रेस पार्टी के खिलाफ जो पार्टियां पार्टीज थी वो एकजुट हुई और उन्होंने नॉन कांग्रेसिज्म का जो है वो स्लोगन दिया और सारी पार्टीज एकजुट होकर कांग्रेस के सामने इलेक्शन उन्होंने फाइट किया। अब अगला जो टॉपिक है वो ये है कि इलेक्शन का रिजल्ट क्या आया। तो इलेक्टोरल वर्डिक्ट जो था वो भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग वर्डिक्ट हुआ कि इस तरीके की सिचुएशन में वो जो फोर्थ जनरल इलेक्शन हुआ लोकसभा का और कई स्टेट असेंबली के इलेक्शंस भी हुए 1967 में, और कांग्रेस पहली बार, जैसा भी हमने डिस्कस किया, नेहरू के बिना, जवाहरलाल नेहरू के बिना जो है कॉन्टेस्ट कर रही थी इलेक्शन को। रिजल्ट जो था it jolted the Congress. How? क्योंकि रिजल्ट जो था स्टेट लेवल पर, नेशनल लेवल पर, कई सारे many contemporary political observers describe the election result as a political earthquake, earthquake for the Congress, क्योंकि ज्यादा कोई अच्छा रिजल्ट नहीं आया था कांग्रेस के लिए। कई सारे स्टेट असेंबलीज में तो कांग्रेस इलेक्शन हार गई, हालांकि सेंटर में उसकी गवर्नमेंट बन गई एक तरीके से, लेकिन जो पहले जितनी सीट्स मिलती थी कांग्रेस को उससे बहुत लेस हो गई उसकी सीट। तो ये जैसे आपको बता रहा था, Congress did manage to get a majority in the Lok Sabha, but but with its lowest tally of seats and share of votes since 1952। तो इस पूरे चैप्टर में हम क्या रीड कर रहे हैं? हम रीड कर रहे हैं कांग्रेस सिस्टम, जो कांग्रेस एरा है, एक जवाहरलाल नेहरू से स्टार्ट हुआ और किस तरीके से अब के फेज तक, इंदिरा गांधी के आने तक, कैसे कांग्रेस में क्या-क्या चेंजेस हुए और कैसे वो जो कांग्रेस एरा था, कांग्रेस सिस्टम था, क्या था, उसको हम समझ रहे हैं। तो अब तो हमने 1967 के इलेक्शन में जाना कि इलेक्शन का जो वर्डिक्ट था कांग्रेस के ज्यादा फेवर में नहीं आया, हालांकि it even manage to survive in the centre, centre में उसने किसी तरीके से मैनेज कर लिया अपना सर्वाइवल, और लेकिन सीट जो थी बहुत कम हो गई। 1952 के इलेक्शन से अब तक जितने भी इलेक्शन हुए सबसे कम सीट्स इस बार उसे आई थी।
कई सारे half of the ministers of Indira's cabinet they lost. बहुत सारे बड़े बड़े लीडर्स जो थे उस ड्यूरेशन के इंडियन नेशनल कांग्रेस के, वो चुनाव हार गए, जिसमें कामराज के कामराज तमिलनाडु के अंदर जो उस ड्यूरेशन में कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी थे, एस के पाटिल महाराष्ट्र, अतुल्य घोष वेस्ट बंगाल, के बी सहाय बिहार, तो ऐसे बड़े बड़े नेता जो हैं वो चुनाव हार गए। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट लीडर के बारे में आपको दे रखा है जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राम मनोहर लोहिया। तो राम मनोहर लोहिया एक सोशलिस्ट लीडर थे, समाजवाद, समाजवादी नेता जिनको माना जाता है, और समाजवादी पार्टी हो या कई दूसरी जो आ, समाजवाद आ, को लेके जो आगे बढ़ती हैं वो इनको अपना एक तरीके से आइडल मानती हैं। और राम मनोहर लोहिया सोशलिस्ट लीडर थे और इन्होंने एक तरीके से कई जो नॉन कांग्रेस पार्टी है उनको यूनाइट करने में इनका बहुत बड़ा रोल रहा था। नॉन कांग्रेसिज्म का नारा इन्होंने स्लोगन आगे बढ़ के अपनाया था और कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज को जो है यूनाइट किया था अगेंस्ट कांग्रेस। अब आप यहाँ पे देखिए, आपको एक मैप दे रहा है यहाँ पे असेंबली इलेक्शन का रिजल्ट का मैप। तो इसमें आप देखिए कि बहुत सारे स्टेट्स, लगभग ऐसा जो है नाइन स्टेट्स के करीब स्टेट्स थे जहां पे कांग्रेस की सरकार नहीं बनी। और कांग्रेस जो है इस तरीके से बहुत, क्योंकि अब तक का फेज 67 तक कांग्रेस ही अकेली एक पार्टी थी जो ज्यादातर स्टेट्स में उसकी गवर्नमेंट थी, सेंटर में उसकी गवर्नमेंट थी, लेकिन पहली बार उसको इतना बड़ा जो है डेंट का सामना करना पड़ा एक इलेक्शन के अंदर। तो ड्रामेटिक एक सिचुएशन थी। अब इस सिचुएशन में एक और चीज इंपॉर्टेंट हुई और वो क्या थी, वो ये थी कि कोलिशन। तो कोलिशन जो है उसका एक नया फेज देखने को मिला इंडिया के अंदर, इंडियन पॉलिटिक्स में। कोलिशन क्या होता है? तो कोलिशन का मतलब है जब कभी कोई पॉलिटिकल पार्टीज चुनाव के बाद में अगर मैनेज नहीं कर पाती है मेजोरिटी सीट, तो वो किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ में मिलकर गवर्नमेंट फॉर्म कर ले, तो उसको हम कहते हैं अलायंस गवर्नमेंट या कोलिशन। एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज का गठजोड़, पॉलिटिकल पार्टीज का आपस में मिलना, साथ में चुनाव लड़ना, है ना, साथ में गवर्नमेंट में रोल प्ले करना, तो उसको हम कहते हैं कोलिशन। तो इस तरीके से 1967 के बाद में कोलिशन जो है ये बहुत फॉर्म हुए अलग अलग जगह और कई जगह जो है एसवीडी गवर्नमेंट, जैसे आपको बोल रहे हैं यहाँ पे, ये एसवीडी क्या है अब? तो एसवीडी है संयुक्त विधायक दल, जैसे यहाँ पे आप देखिए इसको हिंदी में बोला जाता था इसलिए इसको शॉर्ट में बोल दिया एसवीडी। तो अलग अलग स्टेट्स के अंदर जो नॉन कांग्रेस पार्टीज थी उन्होंने क्या फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया, एसवीडी, संयुक्त विधायक दल, जिसके अंदर कांग्रेस के अलावा जो पॉलिटिकल पार्टीज अलग अलग स्टेट्स के अंदर असेंबलीज के अंदर जीती हैं तो आपस में मिलकर वो गवर्नमेंट बनाया उन्होंने। तो कई स्टेट्स के अंदर एसवीडी गवर्नमेंट्स बनी। एसवीडी गवर्नमेंट समझ गए आप, संयुक्त विधायक दल गवर्नमेंट, एसवीडी गवर्नमेंट्स। तो अलग अलग जो है कोलिशन जो है अलग अलग पार्टीज मिलकर मिलकर जो है अपनी सरकारें जो है उन्होंने अलग अलग स्टेट्स के अंदर बनाई। इवन बड़ा इंटरेस्टिंग था कि ये जो एसवीडी गवर्नमेंट्स थी इसके अंदर कई राइवल पार्टीज भी थी, तो सिर्फ कांग्रेस का मुकाबला करने के लिए वो राइवल पार्टीज भी एक साथ आ गई। तो देखिए the SVD government in Bihar for instance included two socialist parties SSP and BS, PSP, और उसके साथ साथ CPI on the left and Jansangh on the right. तो बड़ा इंटरेस्टिंग था कि कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो एक दूसरे के एक तरीके से आइडियोलॉजिकली अपोजिट थी, लेकिन वो भी पार्टीज जो है गवर्नमेंट फॉर्म कर रही थी अलग अलग स्टेट्स के अंदर। क्यों? टू रिमूव द कांग्रेस, ताकि कांग्रेस जो पार्टी है वो सरकार में ना आए। तो ये एंटी कांग्रेस सिस्टम वहां पे एक एस्टेब्लिश हो गया था। और इसका एक बड़ा इंटरेस्टिंग कार्टून आपको नीचे दे रहा है, यहाँ पे देखिए साइकिल में बाईसाइकिल जो है ये इस पे चल रहे हैं सभी, और इसमें कई सारे पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो बैठे हैं, और यहाँ पे वैसे चरण सिंह जो है इनको लीड कर रहे हैं, चौधरी चरण सिंह। और किस तरीके से यूनाइटेड फ्रंट बने, जिसमें आप देखिए अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं को उन्होंने शामिल तो कर लिया, लेकिन कोई कह रहा है राइट चलो, कोई कह रहा है लेफ्ट चलो। तो इसमें से ज्यादातर नॉन लेफ्ट पार्टीज जो है, नॉन कम्युनिस्ट पार्टी जो है, उनका एक गठजोड़ बनाने की कोशिश की थी चौधरी चरण सिंह ने, और उसका एक कोई कार्टून देख रहा, दे रहा है यहाँ पे। तो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि किस तरीके से ये एसवीडीज बन तो रही थी, लेकिन इनमें भी किस तरीके से डिवीजन था, एक डिफरेंसेस थे, है ना। अब डिफेक्शन, तो डिफेक्शन का एक और टॉपिक है। डिफेक्शन का मतलब क्या होता है, क्वेश्चन आ सकता है। तो डिफेक्शन का सिंपल सा मतलब है कि कोई elected representatives and elected elected representatives leave the party on whose symbol he she was elected and joins another party. So this process, this is known as defection. कि एक कोई पर्सन, एक कैंडिडेट किसी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी से कॉन्टेस्ट किया उसने और उससे जीत के आया, लेकिन जीतने के बाद में वो अपनी पार्टी को छोड़ दिया जाता है और दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर ले या कुछ और वर्क करे अपनी पार्टी को छोड़ के, तो उसको हम क्या कहते हैं, डिफेक्ट करना, एक तरीके से डिफेक्शन। ये है डिफेक्शन पॉलिटिक्स के अंदर। और आप सोच के देखिए, जैसे करंटली बहुत सारे लीडर जो हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से कॉन्टेस्ट करें और अचानक जीतने के बाद में उसको छोड़ दें, दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के साथ में मिल जाएं, तो एक अनस्टेबिलिटी काइंड ऑफ सिचुएशन हो जाएगी ना। तो ऐसा ही सिचुएशन देखने को मिली आजादी के बाद में, आयाराम गयाराम टाइप ऑफ सिचुएशन। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉपुलर हुआ ये यहाँ पे आयाराम गयाराम। अब ये सर आयाराम गयाराम क्या है? तो आयाराम गयाराम मतलब ये यूज किया गया है टर्म, ये कॉइन की गई है उन लीडर्स के लिए जो क्या करते हैं, अपनी पार्टीज को छोड़ देते हैं, कभी किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, है? या वापस उसी पार्टी में आ जाते हैं, तो इसके लिए यूज किया गया था। और ये कॉइन कहां से हुआ वर्ड, तो ये गयालाल, गयालाल नाम करके एक एमएलए थे हरियाणा के, और ये जो गयालाल एमएलए थे 1967 के अंदर एक फोर्टनाइट में लगभग 15 डेज के ड्यूरेशन में इन्होंने अपने अपनी पार्टी जो है कांग्रेस पार्टी से जीत के आए थे। कांग्रेस छोड़ के कहाँ चले गए, यूनाइटेड फ्रंट में, जो कांग्रेस के एंटी बना था, और उसके बाद में वापस ये कांग्रेस में आ गए, बैक टू कांग्रेस। और कांग्रेस में आने के बाद में जब ये वापस कांग्रेस में आया, इनका नाम था गया राम, तो कांग्रेस के जो लीडर थे उस ड्यूरेशन में राव बीरेंद्र सिंह, तो वो इनको चंडीगढ़ प्रेस क्लब में लेके आए और वहां पे उन्होंने बोला कि भाई ये जो गयाराम है अब ये आयाराम हो गए हैं, भाई वापस हमारी पार्टी के अंदर, कांग्रेस पार्टी के अंदर आ गए। लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग था कि नौ घंटे के अंदर अंदर within nine hours he again return to United Front. तो वापस जो है यूनाइटेड फ्रंट में ये चले गए। तो ये बड़ा पॉपुलर हुआ आयाराम गयाराम। तो ये किसके लिए यूज किया गया? उन लीडर्स के लिए यूज किया गया जो डिफेक्ट करते हैं अपनी पॉलिटिकल पार्टीज को। तो बड़ा इंटरेस्टिंग था आयाराम गयाराम। अब स्प्लिट इन कांग्रेस, अभी हम देखेंगे स्प्लिट इन कांग्रेस, कि कांग्रेस के अंदर कैसे स्प्लिट हुआ। क्योंकि जो थी इंडियन नेशनल कांग्रेस 1967 का इलेक्शन उसने विन तो कर लिया एक तरीके से, सेंटर में गवर्नमेंट तो बना ली, लेकिन वो मेजोरिटी लॉस कर दी थी उसने, और कई सारे स्टेट्स के अंदर उसने मेजोरिटी लॉस कर दी थी अपनी, किसी किसी तरीके से उसने सेंटर के अंदर अपनी गवर्नमेंट जो वो स्टेब्लिश की। तो एक सिचुएशन थी कि इस सिचुएशन में इंदिरा गांधी जो थी, क्योंकि बिल्कुल नहीं थी पॉलिटिक्स के अंदर, तो उनको भी अपने आप को प्रूव करना था। उसके अलावा कांग्रेस के अंदर बहुत सारे ओल्ड लीडर्स थे जो ये चाहते थे कि इंदिरा गांधी उनके अकॉर्डिंग वर्क करे, लेकिन इंदिरा गांधी अपनी जो बातें थी उनको भी फर्म रख रही थी और एक तरीके से आगे बढ़कर कुछ स्टेप्स ले रही थी। तो इसके विरुद्ध जो ओल्ड कांग्रेस लीडर्स थे उन्होंने अपना एक एक फैक्शन बना लिया, एक ग्रुप बना लिया एक तरीके से, जिसको नाम दिया गया सिंडिकेट। ठीक है, तो ओल्ड कांग्रेस जो थी एक तरीके से वो ही थी सिंडिकेट। तो इंदिरा वर्सेस सिंडिकेट, यहां पे क्या बात कर रहे हैं? इंदिरा वर्सेस सिंडिकेट का मतलब है कि इंदिरा पार्टी, इंदिरा गांधी उनकी पार्टी के अंदर ही, मतलब कांग्रेस पार्टी के अंदर ही किस तरीके से दो फैक्शन बन गए, दो ग्रुप बन गए, कुछ जो इंदिरा गांधी को सपोर्ट कर रहे थे और बहुत सारे ओल्ड लीडर्स जो थी उन्होंने अपना एक तरीके से, हालांकि ओल्ड लीडर्स की जो स्ट्रेंथ थी और पावर थी पार्टी के अंदर जो कमांड थी वो बहुत ज्यादा थी, लेकिन इंदिरा गांधी ने किस तरीके से इस चीज को काउंटर किया वही आपको इस टॉपिक के अंदर बता रहा है। तो इंदिरा वर्सेस सिंडिकेट, तो सिंडिकेट वर्ड किसके लिए यूज किया गया अगर आपसे क्वेश्चन बने तो syndicate was the informal name given to a group of Congress leaders who were in control of the party's organisation. तो पार्टी के ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्योंकि ओल्ड लीडर्स का कंट्रोल था तो उनके लिए वर्ड यूज किया गया है सिंडिकेट। के कामराज जो जैसे लीडर या इसके अलावा और जो दूसरे लीडर थे, जैसे यहाँ पे आपको पिक्चर दे रहा है, है ना, निजलिंगप्पा, ये जो थे ये कर्नाटका के थे, ये हैं। इसके अलावा एन संजीव रेड्डी और बहुत सारे दूसरे लीडर्स जो थे वो थे सिंडिकेट के अंदर। अब देखिए ये जो था कौन सिंडिकेट ग्रुप, ये पावरफुल ग्रुप था, a group of powerful and influential leaders from within the Congress. Congress party के अंदर एक पावरफुल ग्रुप था। तो इंदिरा वर्सेस सिंडिकेट हो गया। अब इसको काउंटर करने के लिए इंदिरा गांधी ने क्या किया, तो अब आप कहोगे सर वो अं-, अंदर ही था, मतलब ग्रुप कांग्रेस के अंदर ही दो फैक्शन हो गए, तो कैसे गवर्नमेंट सर्वाइव करी, गवर्नमेंट ने कैसे स्टेप्स उठाए? तो कई सारे गवर्नमेंट के स्टेप्स थे, उनको जो है अपोज करते थे, ये सिंडिकेट जो था ये अपोज करता था। और एक इंसिडेंट हुआ 1969 के ड्यूरेशन में, अब वो क्या था वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। उससे पहले एक बहुत बोल्ड स्ट्रेटजी इंदिरा गांधी ने अपनाई अपनी गवर्नमेंट को स्टैब्लिश करने के लिए कि she converted simple power struggle into an ideological struggle. कि पावर स्ट्रगल जो था, क्योंकि सिंडिकेट चाहता था उसका कंट्रोल रहे गवर्नमेंट में, और इंदिरा गांधी जो थी ऑब्वियसली वो भी अपने आप को लीडर के रूप में स्टैब्लिश कर रही थी, तो वो ऑब्वियसली क्योंकि प्राइम मिनिस्टर थी तो वो ऑब्वियसली अपना कंट्रोल चाहती थी, पार्टी के अंदर भी, कांग्रेस के अंदर और गवर्नमेंट के अंदर भी। तो इंदिरा गांधी ने एक स्टेप उठाया और उन्होंने क्या किया, उन्होंने कांग्रेस वर्किंग कमेटी से एक प्रपोजल पास करवाया 10 पॉइंट प्रोग्राम 1967 में, मई 1967 में। और इससे ये जो प्रपोजल पास करवाया, तो हालांकि बहुत पॉपुलर हुई इस प्रपोजल को पास करवाने के बाद में इंदिरा गांधी, कि उनका प्रपोजल के अंदर क्या था, कांग्रेस वर्किंग कमेटी से कि भाई हम गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट इन सारी चीज के बेसिस पर वर्क करेगी। और वो प्रपोजल के अंदर क्या था कि control of banks, nationalisation of general insurance, ceiling on urban property and income, public distribution of food grains, land reforms, provision of house sites to the rural poor, है ना। While the syndicate leaders formally approved this left-wing program, they had serious reservation about the same. और तो इन हालांकि जो, अ, ये जो थे, अ, सिंडिकेट, इनके कुछ रिजर्वेशंस थे इस 10 पॉइंट प्रोग्राम को लेकर, लेकिन फॉर्मली उनको ये चीज पास करनी पड़ी। और इस चीज से इंदिरा गांधी भी अपनी पार्टी के अंदर भी और देश में भी एक तरीके से उनका धीरे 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 डोमिनेंस, अपनी जो है छाप छोड़ना, वो यहां से स्टार्ट हो गया था। और उनको अब नेक्स्ट मौका मिला प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में 1969 में। उस ड्यूरेशन में हमारे वाइस प्रेसिडेंट थे वीवी गिरी, और जाकिर हुसैन की डेथ हो गई थी जो हमारे, अ, उस ड्यूरेशन में प्रेसिडेंट थे पहले। अब उनकी डेथ के बाद में ये सीट वेकेंट थी, तो प्रेसिडेंट ऑब्वियसली अपॉइंट करना था। तो म-, जो इंदिरा गांधी थी, इंदिरा गांधी, अ, के एक तरीके से ऑपोजिशन करते थे बहुत नीलम संजीव रेड्डी, जो नीलम संजीव रेड्डी थे स्पीकर थे उस ड्यूरेशन में लोकसभा के, और ये एक तरीके से सिंडिकेट, जो सिंडिकेट था उसको फेवर करते थे, ऑब्वियसली सिंडिकेट का ही एक पार्ट थे ओल्ड कांग्रेस जिसको हम कह रहे हैं। तो जो ओल्ड कांग्रेस है या कांग्रेस जो है, फॉर्मली कांग्रेस ने नीलम संजीव रेड्डी को अपॉइंट कर, नॉमिनेट करवा दिया एज ए प्रेसिडेंट कि भाई नीलम संजीव रेड्डी कांग्रेस की तरफ से प्रेसिडेंट का इलेक्शन फाइट कॉन्टेस्ट करेंगे। लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ, इंदिरा गांधी ने बड़े इंटरेस्टिंगली अपने विजन से वाइस प्रेसिडेंट थे उस ड्यूरेशन में वीवी गिरी, वेंकटेश्वर जो गिरी थे वाइस प्रेसिडेंट थे हमारे वीवी गिरी, आप यहाँ पे देख सकते हैं, अ, पिक्चर।
तो वरहरी वेंकट गिरी, ये जो वीवी गिरी हैं, ये हमारे वाइस प्रेसिडेंट थे। इंदिरा गांधी ने इनको एनकरेज किया वीवी गिरी को कि वो अपना नॉमिनेशन फाइल करें एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, और वीवी गिरी सक्सेसफुली उन्होंने नॉमिनेशन फाइल, अपना फाइल किया एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। अब उसके बाद में क्या हुआ, तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए, इंदिरा गांधी सपोर्ट कर रही थी वीवी गिरी को जो वाइस प्रेसिडेंट थे, और जो कांग्रेस पार्टी, जिस पार्टी से वो आती थी, उसने अपना एक फॉर्मल कैंडिडेट बना रखा था नीलम संजीव रेड्डी को। दोनों के बीच में कॉन्टेस्ट हुआ, दोनों के बीच में कॉन्टेस्ट हुआ, और इसी ड्यूरेशन में उन्होंने, इंदिरा गांधी ने कई सारे अपने पॉलिसीज और पॉपुलर प्रोग्राम्स अनाउंस किए। उन्होंने कहा कि हम नेशनलाइजेशन करेंगे प्राइवेट, जो उस ड्यूरेशन में 14 लीडिंग प्राइवेट बैंक्स थे उनका, और बाद में किया भी गया। उसके बाद में उन्होंने कहा abolition of the privy purse, जो स्पेशल अलाउंसेस मिलते थे, स्पेशल जो है एक तरीके से सैलरीज और अलाउंसेस मिलते थे प्रिंसेस को, जब इंटीग्रेशन किया गया था प्रिंसली स्टेट्स का, तो उनको कुछ प्रिविलेजेस दिए गए थे, कुछ विशेष अधिकार दिए गए थे, तो उसमें अलाउंसेस उनको सैलरी के रूप में प्रीवी पर्स जिसको नाम दिया गया है, तो प्रीवी पर्स को अबॉलिश करेंगे, ये भी इंदिरा गांधी ने अनाउंस किया। तो बहुत पॉपुलर हुई इन चीजों से इंदिरा गांधी देश के अंदर। तो ये प्रीवी पर्स क्या था? Special privileges given to the former princes. और मोरारजी देसाई जो थे उस ड्यूरेशन में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे और फाइनेंस मिनिस्टर का मिनिस्ट्री का रोल भी वो जो है पोर्टफोलियो उनके पास ही था। उन्होंने इस चीज़ को, इस चीज़ से वो एग्री नहीं थे कि प्रीवी पर्स समाप्त किया जाए, और उन्होंने क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया इंदिरा गांधी की कैबिनेट से, इसको काउंटर करने के लिए। बड़ा इंटरेस्टिंगली हुआ ये, इंदिरा गांधी ने कॉल किया कांग्रेस के लीडर्स को, कांग्रेस ने विप जारी कर दिया। विप का मतलब होता है एक ऑफिशियल ऑर्डर कि भाई जितने भी कांग्रेस के मेंबर्स हैं पार्लियामेंट में और विधानसभा में जो असेंबलीज हैं वहां पे लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, वो हमारे फॉर्मल कैंडिडेट को क्या करें, वोट करें। इंदिरा गांधी ने अनाउंस किया कि भाई सभी जो कांग्रेस के मेंबर्स हैं वो अपनी सोल, अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने और जो राइट कैंडिडेट हैं उनको वोट करें। बड़ा इंटरेस्टिंगली हुआ ये कि जो कांग्रेस पार्टी थी उसका फॉर्मल कैंडिडेट चुनाव हार गया और वीवी गिरी चुनाव जीत गए। और इंदिरा गांधी ने एक तरीके से कांग्रेस में रहते हुए और अपनी जो लीडरशिप है वो प्रूव कर दी और नीलम संजीव रेड्डी को जिता दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ा इंटरेस्टिंग बॉक्सिंग मैच है ये, और किस तरीके से नीलम संजीव रेड्डी जीत हार गए और वीवी गिरी जीतते हुए कैसे जो ये गार्लैंड पहने हुए हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये जो पिक्चर में अपने नी के बल जो है घुटनों पर बैठे हुए हैं, ये कौन है? ये उस ड्यूरेशन में प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के, कौन? निजलिंगप्पा। ये जो थे ये कर्नाटका से बिलोंग करते, चीफ मिनिस्टर भी रहे थे वहां के।
तो इन्होंने अब बड़ा इंटरेस्टिंग है, तो कांग्रेस वर्सेस एक तरीके से इंदिरा गांधी वर्सेस एक तो जो सिंडिकेट था। अब इंदिरा गांधी को जो सपोर्ट करते थे, जो सपोर्टर्स थे इंदिरा गांधी के, आ, उन्होंने ये पहले बोला था, फॉर्मल मीटिंग जो वोटिंग होने वाली थी उससे पहले रिक्वेशन किया था, आस्क किया था कि भाई एक मीटिंग बुलाई जाए, डिमांड की थी। तो इन्होंने अपनी डिमांड्स रखी थी, तो इसलिए इनको बोला जाता है रिक्वेशंट, है ना, और रिक्वेशनिस्ट्स। तो इसलिए इंदिरा गांधी के जो सपोर्टर थे उनको बोला जाता है कांग्रेस आर, उस डिवीजन में कांग्रेस आर. रिक्वेशन, रिक्वेशनिस्ट्स कौन थे? जो डिमांड्स करते थे। रिक्वेशन करने का मतलब क्या है? आस्क करना, डिमांड करना। तो इंदिरा गांधी के सपोर्टर थे, वो डिमांड उन्होंने की थी एक ऑफिशियल मीटिंग की कि भाई हमें जो है अपना कैंडिडेट किसको बनाना चाहिए, किसको नहीं बनाना चाहिए। तो इस सिचुएशन में इनके जो सपोर्टर्स थे उनको कांग्रेस आर बोला गया और इनके जो अगेंस्ट थे उनको बोला गया कांग्रेस ओ। अब कांग्रेस ओ क्यों बोला गया? क्योंकि एक तो ऑर्गेनाइजेशन में ओल्ड जो लीडर्स थे उनकी बहुत पावरफुल, मतलब जो सिंडिकेट था उनकी ज़्यादा डोमिनेंस था, तो उनको कांग्रेस ओ रेफर किया गया। तो ये पूरा इलेक्शन जो था प्रेसिडेंट का, ये कैसे इलेक्शन हो गया? Congress O versus Congress R का इलेक्शन हो गया। कई लोग इसको ऐसा डिस्क्राइब करते हैं कि old Congress versus new Congress हो गया। ओल्ड कांग्रेस को जो लीड कर रहे थे, जो पुराने लीडर थे, जैसे अभी हमने देखा चाहे वो संजीव रेड्डी उसमें हो, निजलिंगप्पा उसमें हो, या उसके अलावा मोरारजी देसाई उसके पार्ट रहे हों, या दूसरे लीडर उसके पार्ट रहे हों, तो old Congress versus new Congress, new Congress में इंदिरा गांधी और जो दूसरे लीडर्स उनको सपोर्ट कर रहे थे, तो कांग्रेस आर जो थी, तो ओल्ड कांग्रेस न्यू कांग्रेस हुआ और अल्टीमेटली न्यू कांग्रेस जीती। तो इस तरीके से उन्होंने जो है अपना प्रूव कर दिया। अबॉलिशन ऑफ प्रीवी पर्स, अभी प्रीवी पर्स हमने समझा प्रीवी पर्स क्या था, स्पेशल ग्रांट्स जो थी, अलाउंसेज जो दिए गए थे, आ, कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस प्रिंसेस को जब इंटीग्रेट किया गया था आ, कई सारे प्रिंसली स्टेट्स को, तो उनको कुछ आ, जो है अलाउंसेस, कुछ प्रिविलेजेस, विशेष अधिकार दिए गए थे, उनको बोला जाता है प्रिवी पर्स। तो इंदिरा गांधी ने अनाउंस किया था कि वो क्या करेंगी, इन प्रिवी पर्स को अबॉलिश करेंगे। तो हालांकि इसकी वजह से वो बहुत पॉपुलर हुई और अल्टीमेटली जो है 1971 के इलेक्शन में जाके जब उनको इतनी मेजॉरिटी मिली, वास्ट मेजॉरिटी, तो उसके बाद में उन्होंने प्रीवी पर्स को कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके अबॉलिश भी किया। तो ये था अबॉलिशन ऑफ प्रीवी पर्स। अब यहाँ पे देखिए पेपर की कटिंग हिंदुस्तान टाइम्स की, PM insist on free vote. तो किसको फ्री वोट कह रहे हैं? कांग्रेस के लीडर्स ही अपने फ्री वोट दें, है ना। तो कांग्रेस के अंदर ही एक तरीके से स्प्लिट हो गया, Congress R versus Congress O हो गया। अब देखिए 1971 का इलेक्शन एंड RESTORATION OF CONGRESS। तो अब 67 69 का इलेक्शन हमने देख लिया, जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ। 67 में इलेक्शन हुआ ही था, 72 में इलेक्शन होने वाला था, लेकिन इंदिरा गांधी ने अनाउंस कर दिया कि हम जो इलेक्शन है पहले ही करवा लेंगे। और ये बड़ा बोल्ड स्टेप था उस सिचुएशन में, ये बड़ा एक सरप्राइजिंग बोल्ड मूव था कि लोकसभा का डिसोल्यूशन होगा कब, दिसंबर 1970 में। तो दो साल पहले इलेक्शन करवाने के डिसाइड किया इंदिरा गांधी ने। और फिफ्थ जनरल इलेक्शन जो है फिर हेल्ड हुए फरवरी 1971 के अंदर। अब ये जो कॉन्टेस्ट हुआ इसके अंदर क्या हुआ, जो कांग्रेस आर थी, इलेक्ट्रल कॉन्टेस्ट जो था, ये कांग्रेस आर वर्सेस ये कांग्रेस ओ का सिस्टम, ये भी था। आर जो था इंदिरा गांधी, रिक्वेशनिस्ट ओल्ड ऑर्गेनाइजेशन को जो सपोर्ट करते थे। सो, इस चीज को वर्स करने के लिए इंदिरा गांधी के और, और जो पॉलिटिकल जो एक कंपटीशन था उसको टफ बनाने के लिए कांग्रेस पार्टी के खिलाफ भी कई सारी एंटी कांग्रेस पार्टी जो थी उन्होंने भी ग्रैंड अलायंस बनाया, महागठबंधन, जिसमें एसएसपी, पीएसपी, भारतीय जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी, भारतीय क्रांति दल और भी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी जो थी वो एक साथ आई। और जो रूलिंग पार्टी थी कांग्रेस पार्टी, उसका एक अलायंस था सीपीआई के साथ में। तो कांग्रेस आर जो थी उसका अलायंस था CPI, communist party of India के साथ में। अब न्यू कांग्रेस जो थी उनके पास में एक जो थी एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि उनके पास में एजेंडा था, उनके पास में पॉजिटिव स्लोगन था। ये चीज जो थी पॉलिटिकल पार्टी, जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी थी वो लैक कर रही थी, लेकिन इंदिरा गांधी और जो कांग्रेस आर थी वो उनके पास ये चीज थी। एक तो लीडर था इंदिरा गांधी के रूप में, दूसरा उनके पास में एजेंडा था और पॉजिटिव स्लोगन था कि हम अगर जीते तो हम क्या करेंगे, वी विल रिमूव पॉवर्टी। उस ड्यूरेशन में एक बहुत पॉपुलर स्लोगन हुआ, इंदिरा हटाओ। इंदिरा हटाओ का नारा जो है चाहे राम, राम मनोहर लोहिया ने या उनके अलावा बहुत सारे लीडर्स ने दिया उस ड्यूरेशन में, इंदिरा हटाओ। तो इंदिरा गांधी ने इसको भी एक तरीके से मोल्ड कर लिया और उन्होंने नारा दिया, स्लोगन दिया, गरीबी हटाओ, है ना, रिमूव पॉवर्टी, और बहुत पॉपुलर हुआ ये नारा। तो आदिवासियों के बीच में, विमेन के बीच में, दलित्स के बीच में, लेबरर्स के बीच में इंदिरा गांधी बहुत पॉपुलर हुई, अनएम्प्लॉयड यूथ के बीच में। और अल्टीमेटली इस पूरे इलेक्शन का 1971 का जो इलेक्शन हुआ फरवरी 1971 में, इसका आउटकम ये था कि इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट को combinedly in Congress R plus CPI combinedly 375 seats मिली, 48.4% वोट्स मिले। और जो पहले चार इलेक्शन हुए थे उसमें सबसे ज्यादा सीट्स एक तरीके से और इस, इस बार मिली। तो इंदिरा गांधी ने अपनी लीडरशिप को एक तरीके से स्टैब्लिश कर दिया कि उनकी लीडरशिप में, और जो कांग्रेस ओ थी, कांग्रेस ओल्ड, उनको कितनी सीटें मिली, 16 सीट्स। तो जो बुजुर्ग थे सारे <laughs> वो हार गए एक तरीके से, कांग्रेस ओ, कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन या कांग्रेस ओल्ड जिसको हम बोलते हैं, सिंडिकेट जो था। तो इनको कंबाइंडली एक तरीके से 16 सीट्स जो हैं वो आ, मिली। और इनके अलावा जो ग्रैंड अलायंस जो था, महागठबंधन जो बना, इनको टोटली सबको मिला के 40 सीट्स मिली। तो बड़ा इंटरेस्टिंग कार्टून है यहाँ पे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब हर जगह सिर्फ इंदिरा ही थी। तो इंदिरा ने अपने आप को प्रूव कर दिया था, इंदिरा गांधी ने, और एक तरीके से वो पॉलिटिकल लीडर बन के उभरी इंडिया की, और फिर प्राइम मिनिस्टर भी बनी, और कई पॉलिसी उन्होंने जो है रिफॉर्म्स, सोशल रिफॉर्म्स इंडिया के अंदर की पॉलिसी स्टेब्लिश की बहुत सारी। इस ड्यूरेशन में आगे जाके 71 की क्राइसिस हुई, जो ईस्ट बंग, पाकिस्तान की जो क्राइसिस थी, बांग्लादेश के जो क्राइसिस हुई, ईस्ट पाकि, पाकिस्तान के साथ में हमारी वॉर हुई दिसंबर 1971 के अंदर, अल्टीमेटली बांग्लादेश क्रिएट किया गया। तो इस चीज़ से इंदिरा गांधी और पॉपुलर हुई और फिर जो भी असेंबली इलेक्शंस होते गए उसमें इंदिरा गांधी की मतलब की गवर्नमेंट या कांग्रेस जो थी, अल्टीमेटली कांग्रेस प्रूव कर दिया था इंडियन नेशनल कांग्रेस में जो कांग्रेस आर थी वो एक रियल कांग्रेस बन के उभरी। तो आप यहाँ पे कार्टून देख सकते हैं, कई सारे स्टेट असेंबलीज के अंदर कांग्रेस ने क्लीन स्वीप किया under the leadership of Indira Gandhi, और कैसे जो है पपेट के रूप में हालांकि इंदिरा गांधी जो है वो चीफ मिनिस्टर्स बना रही हैं, पंजाब, राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, एमपी, आंध्र प्रदेश, बिहार, असम। तो किस तरीके से जो है इंदिरा गांधी सिर्फ अपनी मर्जी से ही जो है लीडर्स को चूज कर रही हैं। Now restoration, क्या ये रिस्टोरेशन था, ये इंपॉर्टेंट चीज है कि इंदिरा गांधी ने ये तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का दोबारा एक एरा तो 67 के फेज में खराब हो गया था एक तरीके से, दोबारा एस्टेब्लिश तो कर दिया कांग्रेस को, लेकिन क्या ये पुरानी वाली कांग्रेस जैसे जवाहरलाल नेहरू के टाइम में जो कांग्रेस थी क्या वैसी ही कांग्रेस थी? क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के टाइम में जो कांग्रेस थी उस ड्यूरेशन में क्या था, कई सारे फैक्शन भी थे कांग्रेस के अंदर, अलग अलग आइडियोलॉजिकल बेस्ड लोग भी एक कांग्रेस के अंदर शामिल थे। लेकिन इस बार इंदिरा गांधी के टाइम पीरियड में ये चेंज हुआ, एक रीइन्वेंशन किया उन्होंने कांग्रेस के अंदर और अपने आप को डोमिनेट कि it rallied entirely on the popularity of the supreme leader. Indira Gandhi की पॉपुलैरिटी के कारण जो है वो ज्यादा पावरफुल थी कांग्रेस, बजाय कि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर उसका। तो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर उसका वीक था, लेकिन क्योंकि सुप्रीम लीडर उसका पावरफुल था बहुत, तो उसके बेसिस पे कांग्रेस ने अपना जो कांग्रेस रिस्टोरेशन जो था, सिस्टम रिस्टोरेशन वो किया। तो ये इस तरीके से ये सारी चीज हुई। और बाद में जो है हालांकि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट को कुछ अनरेस्ट का सामना भी करना पड़ा, popular unrest and mobilisation on the issues of development, economic deprivation, है ना, ये धीरे धीरे बढ़ते गए, अनएम्प्लॉयमेंट की क्राइसिस। और आगे के चैप्टर में हम देखेंगे इमरजेंसी जो 1975 के ड्यूरेशन में लगाएगी, तो वो क्या क्राइसिस थी। तो ये आपका चैप्टर पूरा हुआ, ये आपका चैप्टर पूरा हुआ। ये आपको वीडियो कैसी लगी अपने आप जरूर बताइएगा कमेंट करके, अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और अगर आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आया तो वो भी आप जो है नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। And thank you, thank you very much.